अगर आप जो army public school की 8000 वैकेंसी निकली हुई हैं उनका फॉर्म भरने जा रहे हैं तो फॉर्म भरने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखें। ये आपके बहुत काम आएगा। ये वीडियो है, आपके सारे के सारे डाउट है जो आपका, चाहे वो आपका 8000 वैकेंसी से रिलेटेड है, चाहे आपका लैंग्वेज से रिलेटेड है, चाहे आपका सैलरी से रिलेटेड है, चाहे आपका इसका कॉन्ट्रैक्चुअल है, रेगुलर है, कॉन्ट्रैक्चुअल है उससे रिलेटेड है, चाहे आपका क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है, सारे इस वीडियो में आपके डाउट हैं क्लियर होने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, जो भी आपका previous year ख़रीदना चाहता है तो previous year आपका इनकी साइट पे आपको सौ रुपये में मिलेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो पचास पचास रुपये के आपके पचास रुपये का सेट मिलेगा आपका, ठीक है। तो अगर देखिए इनका जो सोर्स ऑफ इनकम है एपीएस का, वो बहुत सारे सोर्स हैं, लेकिन हमारा एक सिर्फ आप ही एक सोर्स है इनकम का है। तो आप इनसे परचेज़ ना करके हमसे परचेज़ करें। ये हम अपना नंबर है जो वो आपका जो WhatsApp हेल्पलाइन नंबर है जहाँ से आपको परचेज़ करने हैं वो आपका शेयर कर देते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, सात सौ एक उनसठ चौंसठ सात सौ बयासी, ये हमारा WhatsApp हेल्पलाइन नंबर है, इस पे आप परचेज़ कर सकते हैं। ए, अभी सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, ये जो 8000 वैकेंसी का ढिंढोरा पीटा जाता है ना हर बार कि भी 8000 वैकेंसी आपकी निकली है army public school में। हम आपको बता देते हैं, इसमें एक सौ सैंतीस स्कूल हैं आपके army public school, जो A D A W E S army welfare society आपकी एजुकेशन, एजुकेशन सोसाइटी है, उसके अंडर आपके एक सौ सैंतीस स्कूल army public school आते हैं आपके। इनमें टोटल कैपेसिटी है जो टीचर्स की वो 8000 है। तो आप बता दीजिए मुझे कि हर साल आपका निकाल देते हैं सभी को 8000 के 8000 को? मैं नहीं मानता कि 8000 के 8000 को निकाल देते हैं। और आप इनकी जब देखिए वैकेंसी आपका क्या रहता है इसका प्रोसेस, पहले आपका सी एस बी आपके पास होना चाहिए जो इन्होंने कंडक्ट करा रखा है, सी टेट आपका होना चाहिए। उसके बाद जो स्कूल लेवल पे आपकी वैकेंसी निकलेंगी, आपकी स्कूल लेवल पे वैकेंसी निकलती है, उसका फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। ए, आपका स्कूल की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो स्कूल की वेबसाइट पे आपको वैकेंसी मिलेंगी कि भी जब आपका फरवरी मार्च रहेगा, आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, जब इसका ए, आपका सर्टिफिकेट आपके पास आ जाएगा सी एस बी का, तीन साल की वैलिडिटी रहती है सी एस बी की। उसके बाद आपको इस साइट्स पे जब आपके स्कूल की साइट पे जाएंगे आप, वहाँ पे आपको वह वैकेंसी मिल जाएंगी। इस साइट पे जो आपकी A P S C S B dot in है, जो आप फॉर्म भरेंगे जहाँ पे, यहाँ पे आपको वैकेंसी शो नहीं होंगी। ये सिर्फ आपका जो कंडक्ट कराता है एग्ज़ाम्स, ये आपका ए, जिस तरह से आपका स्क्रीनिंग टेस्ट बोल लीजिए इसको, वो आपका यहाँ पे सिर्फ उसी से रिलेटेड आपको मिलेगा, ठीक है। तो 8000 वैकेंसी नहीं निकलती इस ये इसमें अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। अभी लैंग्वेज की बात करते हैं।
जो भाषा है, किस भाषा में आपका पेपर आता है। काफ़ी बच्चों ने हमसे ये पूछा है, इससे पहले भी हमने इस पे लैंग्वेज पे वीडियो बनाया था, तो हम लैंग्वेज का आपको बता देते हैं। ये अगर आप बात करेंगे कस्टमर केयर पे, जो इन्होंने नंबर नीचे प्रोवाइड करा रखे हैं, ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर्स प्रोवाइड करा रखे हैं, एक तो लेट उठाएंगे, और अगर आप बात करेंगे तो ये कहेंगे कि आपका बाइलिंगुअल पेपर आएगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपका पेपर रहने वाला। लेकिन मैंने दो बार ही क्वालिफाई कर रखा है, ये आपका दोनों बार दिया था मैंने, दो बार ही आपका, एक 2018 का और एक इससे पहले 2017 का, तो दोनों में आपका इंग्लिश में पेपर आपका आया था, इंग्लिश में आपका पेपर आया था, ठीक है। तो इंग्लिश में, सिर्फ इंग्लिश में पेपर आता है। अब की बार अगर कुछ चेंज करते हैं, ये ऑनलाइन में उसमें डालते हैं ऑप्शन, तो उसमें अलग बात है, लेकिन इंग्लिश में ही पेपर पिछली बार आया था। तो आगे बात करते हैं हम सैलरी से रिलेटेड, सैलरी कितनी मिलेगी। काफ़ी बार बच्चे पूछते हैं कि भी सैलरी कितनी रहती है इसकी, तो सैलरी का हम बता देते हैं आपको। ये आपका जो सिक्स्थ पे कमीशन है, सिक्स्थ पे कमीशन की बेसिक आपको मिलेगी, जो बेसिक आपका सिक्स्थ पे कमीशन की रहती है वो आपको सैलरी मिलेगी, चाहे आपका पीआरटी की है, टीजीटी की है, आपकी पीजीटी की है। सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग आपको सैलरी नहीं मिलेगी। और जो अलाउंस वगैरह मिलते हैं वो आपका जो स्कूल है वो डिसाइड करेगा आपका, जिस स्कूल में आप इंटरव्यू देने जाएंगे, जिसमें आप भर्ती होना चाहते हैं, वो स्कूल आपका डिसाइड करेगा कि भी आपको कौन से कौन से क्या क्या अलाउंस वगैरह देने हैं। तो उसका भी मेरे हिसाब से है, ये डिपेंड करेगा आपकी मेरिट क्या है, आपके न, अपने क्वालिफाई, आपके जो नंबर्स वगैरह है वो कितने लिए हैं, इंटरव्यू में कितना अच्छा प्रदर्शन किया है, आपको डेमो लेंगे और डेमो में कितना अच्छा प्रदर्शन किया है उस पर डिपेंड करेगा आपका, ठीक है। सैलरी आपकी सिक्स पे के अकॉर्डिंग ही मिलेगी। अगर आपको ये लग रहा है कि सेवन्थ के अकॉर्डिंग मिलेगी तो वहाँ पे आपका एफ ए क्यू चेक कर सकते हैं, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। इसमें आपको इनका सैलरी से रिलेटेड भी दिया गया है कि भी सैलरी कैसे मिलने वाली है। तो सैलरी इनका है आपका बेसिक आपका रहेगा सिक्स्थ पे सीपीसी के अकॉर्डिंग आपका। और ये, ये पुराना नहीं है आपका, देखिए यहाँ पे कॉपीराइट यहाँ पे लिखा हुआ है एपीएस 2020, तो इन्होंने अपडेट कर रखा है, इसमें चेंजेस कर रखे हैं कुछ, ओ ठीक है। और आगे अब बात कर लेते हैं कि ये भर्ती रेगुलर है या कंट्रैक्चुअल है। देखिए जो पीजीटी की भर्ती होती है, पीजीटी की, वो आपकी पीजीटी की है, वो उसको मानते हैं रेगुलर बेस पे आपका, उसको रेगुलर पे रखते हैं और हर साल उनका जो एक साल का टेनोर है वो इंक्रीज़ कर देते हैं। आपका कॉन्ट्रैक्ट है वो आपका एक साल के लिए आगे बढ़ा देते हैं, उनको आगे फिर रख लेते हैं। लेकिन जो टीजीटी की और पीआरटी की है ये प्रॉपरली आपका कॉन्ट्रैक्चुअल है। कॉन्ट्रैक्चुअल तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट एडोक है, इनसे लिया जाता है। और फिर आगे तीन साल के बाद टीजीटी में तो आपका शायद फिफ्टी परसेंट जो आपके टीचर्स हैं उनको रखते हैं, और फिर आपका जो पीआरटी है, पीआरटी में आपका तीस परसेंट, पीआरटी के लिए तीस परसेंट आपका रखते हैं ये इस पे सीनियरिटी बेस पे, और आपका जो परफॉर्मेंस है उस बेस पे, और जो टीजीटी है उसका पचास परसेंट है आपका, ये रखा जाता है, ठीक है, इनके लिए। और जो आपका है एक और जो आपका जो रहता है इसका क्वालिफिकेशन का है, जो बीएड, क्योंकि इसमें जेबीटी वाले हैं, जेबीटी जिन्होंने कर रखी है आपकी जेबीटी से या डीएलएड बोलते हैं आपका, वो इसको भर नहीं सकते। इसके लिए आपको ग्रेजुएशन और बीएड की आवश्यकता ज़रूर पड़ेगी। बीएड और ग्रेजुएशन आपको है, इसके साथ साथ आपका होना चाहिए। बीएड कंपलसरी है आपका इसमें, ग्रेजुएशन और बीएड, ठीक है। तो जिसके पास ग्रेजुएशन नहीं है वो आपको इसको फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता आपका। अगर आपका देखिए कोई क्यूरी है, अगर इस वीडियो के बाद भी अगर कोई क्यूरी रह जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आपका है पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए ही बना हुआ है। और एक क्वेश्चन ये कुछ ऐसे पेपर्स आपके जो सब्जेक्ट है जैसे पीजीटी कंप्यूटर साइंस आपका, इसके लिए बीएड की आवश्यकता नहीं होती आपका। और अगर किसी के पास बीटेक के कंप्यूटर साइंस है तो वो पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए आपका एलिजिबल होगा। बीटेक वाला है जो आपका, उसको बीएड नहीं है उसके पास, तो आप है जो ये आप दे सकते हैं। और एज ए प्रूफ आपको जो दसवीं की मार्कशीट है वो आपकी कंपल चलेगी, अपलोड भी करनी पड़ती हैं आपकी ये जो जब आप अप्लाई करते हैं तो, ठीक है। ये देखिए ये रहा आपका जो हम कह रहे थे probation period, PGT regular with one year probation extendable by another year. और जो टीजीटी और पीआरटी है कॉन्ट्रैक्चुअल आपका, और जो सुटेबिलिटी क्वालिफाइड फाउंड पालता मिला मिलता रिटेन करता रहता है अपना, तो उनको 50 परसेंट टी और 30 परसेंट पी जी पी आर टी है, उनको रेगुलर किया जाता है सीनियरिटी बेस पे आपका, ठीक है। और जब तक उसका अगर मान लीजिए बगैर टेट के एक भर्ती इनकी ऐसी होती है कि आपके पास सी टेट नहीं तो आपको रख लेते हैं, लेकिन आपको अगर सी टेट जब तक क्वालिफाई नहीं होता तब तक आपको कॉन्ट्रैक्चुअल आपको रखना पड़ेगा, रखा जाएगा। तो ये जो आपकी क्वालिफिकेशन थी, सैलरी थी आपकी, ये लैंग्वेज से रिलेटेड था, आठ हज़ार वैकेंसी से रिलेटेड था, या previous year है, previous year दोबारा से हम आपको बता देते हैं, हमसे परचेज कर लें क्योंकि इनका सोर्स ऑफ इनकम काफ़ी सारे होते हैं army public school का, हमारा आपसे ही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपका नंबर भी दे रखा है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। आप अगर कोई क्वेरी रह जाती है तो whatsapp का भी नंबर है आपका, वहाँ से मैसेज करके आप पूछ सकते हैं और अपना है जो यहाँ पे भी कमेंट में भी डाल सकते हैं। Thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।